नमस्कार स्टूडेंट, कल के लेक्चर में जो हम Crystal structure का डिस्कस कर रहे थे उसमें जो हमने मेन मेन चीज़ें डिस्कस कर ली हैं, कुछ एक और हैं जो टॉपिक्स उनका हम डिस्कस करेंगे। ये अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनका हम Crystal structure में डिस्कस कर रहे हैं और यूनिवर्सिटी के सिलेबस के हिसाब से भी solid state physics में आपके पास जो पहली यूनिट है उसमें Crystal structure है, तो उसके लगभग हम सभी टॉपिक जो है यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो उसी सीरीज में आगे बढ़ते हैं। तो जो हमने कल फाइनल ईयर के लिए डिस्कस किया था वो Crystal structure के बारे में हमने डिस्कस किया था। तो आज Crystal structure में हम डिस्कस करेंगे Wigner Seitz cell का। उससे पहले मैं थोड़ा बेसिक फिर से रिवाइज करवा देता हूँ। हमारे पास जो मटेरियल होते हैं जनरली हम टू और थ्री टाइप से जो है मटेरियल को चूज करते हैं और इनमें क्रिस्टलाइन, एमोर्फस, पॉलीक्रिस्टलाइन इस फॉर्मेशन से हम मटेरियल को लेके चलते हैं। जनरली हमने जो पहले डिस्कस किया था क्रिस्टलाइन और एमोर्फस का किया था डिस्कस। जो क्रिस्टलाइन होते हैं उसमें रेगुलर अरेंजमेंट होती है एटम और मॉलिक्यूल की, और एमोर्फस में जो है रेगुलर अरेंजमेंट नहीं होती है। पॉलीक्रिस्टलाइन में मटेरियल जनरली जो सेरेमिक टाइप के होते हैं उस टाइप के जो मटेरियल होते हैं जिनको बनाया जाता है स्पेशली लेबोरेटरी में क्रिस्टलाइन और ग्रेन्स के साथ, तो वो जो मटेरियल होते हैं वो पॉलीक्रिस्टलाइन मटेरियल होते हैं। जनरली इनमें कुछ एक डिफरेंस भी मैंने यहाँ पे आज नोट डाउन किए हैं। जैसे क्रिस्टलाइन होते हैं लॉन्ग रेंज ऑर्डर होते हैं, non crystalline short range order होते हैं। क्रिस्टलाइन का फिक्स्ड मेल्टिंग पॉइंट होता है, नॉन क्रिस्टलाइन का मेल्टिंग पॉइंट फिक्स नहीं होता। क्रिस्टलाइन में जो एटम और मॉलिक्यूल पीरियोडिकली अरेंज होते हैं, नॉन क्रिस्टलाइन में ऐसा नहीं होता, वो रैंडमली अरेंज्ड रहते हैं। लेटिस की अगर हम बात करें तो हमने जो लेटिस का डिस्कस किया तो ब्रेविस लेटिस का डिस्कस किया था, तो सारे के सारे जो एटम थे सेम काइंड के थे, इक्विवेलेंट लेटिस पॉइंट पे वो थे, इनका हमने डिस्कस किया था। ठीक है, जिसमें हमने कुछ एक स्ट्रक्चर के बारे में जो वैसे एग्जांपल में बताया था। सिमिलर केस नॉन क्रिस्टलाइन की अगर हम बात करते हैं तो उस कंडीशन में आपके पास जो लेटिस पॉइंट के अलावा भी उसमें एक और लेटिस पॉइंट रहता है जहाँ पर दूसरे एटम, मॉलिक्यूल या आयन जो है पोजीशन में होते हैं, तो वो नॉन ब्रेविस लेटिस में ऐसा कुछ रहता है। या यूँ कह लीजिए कि सम जो लेटिस पॉइंट होते हैं वो इक्विवेलेंट नहीं होते हैं, या दूसरे वे में हम यूँ भी कह सकते हैं जो ब्रेविस लेटिस, दो ब्रेविस लेटिस को अगर हम कंबाइंड कर देते तो आपके पास नॉन ब्रेविस लेटिस जो है बनते हैं।
इन शेप्स के बारे में हमने डिस्कस किया था, जो सी टोम ट्राई ट्राई हेक्स के नाम से हमने सभी शेप के बारे में कल के लेक्चर में डिस्कस किया था। तो ये जो है मैंने आज जो 14 टाइप की जो शेप मैंने आपको बताई थी तो यहाँ पे मैंने बना के लाए हैं हम। सिंपल क्यूबिक में जो आपके पास शेप है वो तीन बनती हैं इस फॉर्मेशन की, टेट्रागोनल में आपके पास दो बनती हैं इस फॉर्मेशन की, ऑर्थोरोमिक में आपके पास इस फॉर्मेशन की चार शेप बनती हैं। यहाँ पे जो आई लिखा, आई का मतलब बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक है, पी जो यहाँ पर लिखा है इसका मतलब जो सिंपल क्यूबिक है, एफ का मतलब जो है जो यहाँ पर लिखा वो फेस सेंटर्ड क्यूबिक है, और यहाँ पर जो सी लिखा है इसका मतलब एंड सेंटर्ड या बेस सेंटर्ड क्यूबिक पॉइंट है ना। उसके बाद जो है हेक्सागोनल में एक शेप बताई थी वो लगभग इस टाइप की आपको मिलेगी, ट्राइगोनल में एक शेप बना बताई थी वो इस फॉर्मेशन की मिलेगी, ट्राइक्लिनिक की जो शेप है वो इस फॉर्मेशन की मिलेगी, और मोनोक्लिनिक में जो है इस फॉर्मेशन की शेप जो है आपको मिलेगी। सेवन क्रिस्टल सिस्टम से आपके पास फोर्टीन जो है ब्रेविस लेटिस मिलेंगे। पी का मतलब आप सिंपल क्यूबिक भी ले सकते हैं, प्रिमिटिव unit cell भी ले सकते हैं। प्रिमिटिव unit cell का मतलब होता है मिनिमम वॉल्यूम unit cell, और सिंपल क्यूबिक में जो सेल होती है उसमें primitive cell और जो है unit cell जो है वो सेम होता है। Now translation vector, basically जब भी हम एटम की पोजीशन को कैलकुलेट करते हैं तो उस कंडीशन में हमारे पास निकल के आता है एक वर्ड translation vector. बेसिकली जैसे आपने मैथमेटिक्स में वेक्टर की स्टडी की है वैसा ही कुछ यहाँ पर है, बट यहाँ पर जो मेन चेंज है वहाँ पर डायरेक्ट आपको डिस्टेंस दिया जाता है, एक्स वाई जेड जो एक्सिस होती हैं तो थ्री डायमेंशन में ले तो उन एक्सिस की फॉर्मेशन पे यहाँ पर आपके पास जो एक्सिस डिफाइन होती है वो एटम की फॉर्मेशन से डिफाइन होती है। जितने डिस्टेंस पर एटम होता है उसी के कोरस्पॉन्डिंग क्या होती है उस एक्सिस का डिस्टेंस रहता है। जनरली अगर आप रेक्टेंगुलर और टू डायमेंशन में बात करते हैं ब्रेविस लेटिस की, तो रेक्टेंगुलर में ए और बी जनरली बराबर नहीं होते। तो इसका मतलब क्या है कि एक एटम से एक एक्सिस में मान लो सपोज करो एक्स और वाई दो आपने एक्सिस ली है, तो एक्स एक्सिस में मान लो सपोज हमने कंसिडर किया है कि भाई ए डिस्टेंस है एटम टू एटम और वाई एक्सिस के लिए हमने कंसिडर कर लिया कि आपके पास बी है। तो उस कंडीशन में जो हम translation vector निकालते हैं तो आपका जो वेक्टर है, वेक्टर की लेंथ जो है उन एटम के कोरस्पॉन्डिंग ही डिस्कस करते हैं कि आपका वेक्टर कितने डिस्टेंस पे है। जैसे सपोज करो कि यहाँ डायग्राम में ए से डी तक का वेक्टर हो तो इसका मतलब यहाँ पे डिस्टेंस कितना बनेगा, टू बी आपके पास डिस्टेंस बनेगा।
ठीक है, इन केस अगर आपने जो है ए से सी का डिस्टेंस निकालना है तो आपने डायरेक्ट वेक्टर एडिशन के बिहाफ पे जो है ये डिस्टेंस कैलकुलेट करना होगा। इन केस अगर मान लो मैं अनदर कोई पॉइंट यहाँ पे बना दूँ, से यहाँ पे मैंने ई पॉइंट बना दिया, तो यहाँ पर से this is the X axis, तो इस वेक्टर का जो डिस्टेंस होगा वो कितना हो जाएगा, यहाँ पर ए से बी तक का जो डिस्टेंस है वो स्मॉल ए है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा ए प्लस ए प्लस ए, तो टोटल कितना बन जाएगा थ्री ए। और इसको जनरलाइज फॉर्मेशन में जो हम लिखते हैं थ्री को जनरली हम एन की फॉर्मेशन से शो करते हैं। पहली एक्सिस के लिए से एन वन है, दूसरी एक्सिस के लिए हमने कंसिडर कर दिया से ये एन टू है, दूसरी एक्सिस का मतलब से वाई एक्सिस के लिए। तो टोटल जो है रिजल्टेंट आपको मिलेगा वो क्या मिल जाएगा, R is equal to N one A plus में N two B. Similar case in case अगर आपके पास थर्ड भी एक्सिस यहाँ पर होती है तो मतलब थ्री डायमेंशन जो है आपके पास Crystal structure है, उस केस में यहाँ पर प्लस में आ जाएगा एन थ्री सी। ठीक है, क्योंकि ये जो translation vector होते हैं या इन केस अगर हम कंप्लीट जो है क्रिस्टल की स्ट्रक्चर को मतलब डिफाइन करते हैं या एग्जैक्ट एटम की पोजीशन को फाइंड आउट करते हैं तो वहाँ पर हमें हमारे पास जो है translation vector जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, क्योंकि हम translation vector को ही लेके चलते हैं किस फॉर्मेशन में, रेसिप्रोकल लेटिस की फॉर्मेशन जो आगे के किसी लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। नाउ इन केस ये मैंने बनाया, इन केस अगर आपके पास भी है तो आपने इस फॉर्मेशन से एटम को शो करना है, इस फॉर्मेशन से, ठीक है, से ये आपके पास कोई भी आप कंसिडर कर सकते हैं, कोई कैसी भी आप स्ट्रक्चर ले सकते हैं प्रोटीन स्ट्रक्चर में से, ठीक है, तो उसके हिसाब से आपके पास ये एंगल रहेंगे। तो से यहाँ के यहाँ तक का डिस्टेंस ए है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस आपके पास बी है, तो translation vector अगर आपने निकालना सी आर इसका रिजल्टेंट है तो आप क्या लिखेंगे टू ए प्लस में टू बी। ठीक है, नाउ आज जो हम मेन डिस्कस करने वाले हैं वो डिस्कस करेंगे Wigner Seitz cell का। बेसिकली जैसे हमने primitive cell का लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था या उससे पहले हमने unit cell का डिस्कस किया था, उन केसेस में हमारे पास इस फॉर्मेशन से मैं एटम थे हमारे पास, ये मैं थोड़ा सा बना रहा हूँ आपके लिए। इसको अगर हम दूसरे वे में बनाना भी चाहें तो आप यूँ बना सकते हैं।
ये आपके पास कोई भी जो है क्रिस्टल की स्ट्रक्चर है और इस क्रिस्टल की स्ट्रक्चर में एवरी कॉर्नर पे आपके पास एटम है, ठीक है। जब आपके पास एवरी कॉर्नर पर ही एटम हो तो ये जो स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर को आप unit cell भी बोल सकते हैं, इस स्ट्रक्चर को आप primitive cell भी बोल सकते हैं और इसी स्ट्रक्चर को आप Wigner Seitz cell भी बोल सकते हैं, क्योंकि Wigner Seitz cell में भी हम मिनिमम वॉल्यूम को फाइंड आउट करते हैं, primitive cell में भी हम मिनिमम वॉल्यूम को फाइंड आउट करते हैं, unit cell में भी आपके पास minimum volume and repeating unit होती हैं। बट इन सभी का जो निकालने का तरीका वो थोड़ा सा डिफरेंट है और उसी डिफरेंट जो मेथड है हमारे पास वो एक में उनमें से एक मेथड है Wigner Seitz cell और इसी मेथड का जो है हम डिस्कस करेंगे कि किसी भी क्रिस्टल के इनसाइड से हम मिनिमम वॉल्यूम सेल को कैसे फाइंड आउट करें। बेसिकली जो Wigner Seitz cell थी ये साइंटिस्ट के नाम है विग्नर एंड सीट, जो है ईगन विग्नर और फ्रेडरिक सीट ने इनको जो है क्रिएट किया था इस मेथड को। और ये जो कंसेप्ट है बेसिकली इसको फर्दर जो है डिटेल में लेके गए थे वो थे फ्रेंच फिजिसिस्ट लियोन ब्रिलियन। इन्हीं के जो नाम पे या इन्हीं की रिस्पेक्ट पे जो है फर्दर ब्रिलियन जोन की कंस्ट्रक्ट हुई, जो क्रिस्टल की स्ट्रक्चर को फाइंड आउट करने के लिए very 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 important thing है, जिससे हम किसी भी क्रिस्टल की स्ट्रक्चर या उनके वेव वेक्टर या उनकी एनर्जी इन सब का जो है डिस्कशन करते हैं। Wigner Seitz cell around a lattice point is defined as the locus of point in space that are closer to the lattice point than to any of the other lattice point. इसके लिए सिंपल से अर्थों में अगर हम कहें तो सबसे पहले जिस भी लेटिस पॉइंट से आपने निकालना होता है Wigner Seitz cell, उसके नियरेस्ट नेबर आपने वहाँ पर चूज करने होते हैं। जो नियरेस्ट नेबर का मतलब वेरी जो क्लोज उसके पास पॉइंट होंगे। It can be shown mathematically that a Wigner Seitz cell is primitive cell spanning the entire direct space without leaving any gap. कोई गैप नहीं रखना है यहाँ पर। Wigner Seitz cell is the reciprocal space is known as first Brillouin zone. ये बेसिकली रेसिप्रोकल स्पेस होता है और इसको हम बोलते हैं first Brillouin zone. It can be made by drawing plane normal to the segment joining nearest lattice point to a particular lattice point through the midpoint of such segment. Generally ये डेफिनेशन आपको इस फॉर्मेशन से नहीं रिमेम्बर रहेगी। इसका मैं एक सिंपल सा मेथड या सिंपल सा तरीका आपको बताता हूँ। सबसे पहले मान लो सपोज करो कि आपके पास ये लेटिस पॉइंट है, ठीक है। इस लेटिस पॉइंट के, के कोरस्पॉन्डिंग ये आपके पास दूसरे जो हैं लेटिस पॉइंट है, ठीक है। ये हमने ऐसे ही कंसीडर कर लिया है। उसके लिए सबसे पहले आपने इस फॉर्मेशन से लाइन को ड्रॉ कर देना है, क्योंकि यही जो है सारे के सारे क्या बनते हैं, इनके नियरेस्ट पॉइंट बनते हैं। तो उस केस में आपने क्या करना, यहाँ से यहाँ तक का ये पॉइंट का डिस्टेंस है, इसके ऊपर आपने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देना है। ये पॉइंट है तो इसके ऊपर आपने परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, ये से ये, ठीक है। और यहाँ पर अपना पॉइंट यहाँ था तो इसके ऊपर आपने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देना है। यहाँ पॉइंट था तो इसके ऊपर भी आपने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देना है। यहाँ से यहाँ पॉइंट था, इसके ऊपर भी आपने परपेंडिकुलर, मतलब जो इतने भी पॉइंट है सेंट्रल पॉइंट से आपने वहां पर परपेंडिकुलर जो है उसमें ड्रॉ कर देने हैं, ठीक है। और नाउ अब इस सेंट्रल के केस में जो आपके पास ये वाले पॉइंट है, जिसको मैं ग्रीन लाइन से शो कर रहा हूं, इसके अपर पार्ट आपने देखना है सिर्फ, है ये वाला पार्ट जिसको मैंने ग्रीन कर दिया है लेटिस पॉइंट के ऊपर से। ये वाला जो पॉइंट होगा, या यूं कह लीजिए ये वाला जो पार्ट होगा उस टोटल क्रिस्टल में, यही जो पार्ट है ये मिनिमम वॉल्यूम सेल होगा, ठीक है। और इस मिनिमम वॉल्यूम सेल को हम बोलते हैं Wigner Seitz cell. सबसे पहले आपने आइडेंटिफाई करना होगा कि क्लोजेस्ट पॉइंट जो है उसका कौन सा है, उसके बाद ही आप इस चीज़ को निकाल सकते हैं। देखिए यहाँ पे डायग्राम दिखा, जैसे आपके पास ये पॉइंट है, सबसे पहले हमने नाइन पॉइंट हमने चूज कर दिए हैं। अब ये जो पॉइंट है ये वाले आपके पास क्या है कि डायरेक्ट है, बट ये वाला जो पॉइंट है ये डायगोनली है, बट इस डायरेक्शन में तो ये पॉइंट जो है क्या है, नियरेस्ट है। इसका मतलब आप इस पॉइंट को भी लेंगे, इसको आप छोड़ेंगे नहीं, मतलब आप सिर्फ और सिर्फ इन्हीं चार पॉइंट को नहीं लेंगे, जितने भी ये डायगोनल हैं ये भी तो क्या है उस कंडीशन में नियरेस्ट है, तो आपने सभी पॉइंट को लेना है। तो आपके पास इस फॉर्मेशन से जो है डायग्राम बनेगा। अब इस फॉर्मेशन का डायग्राम बनेगा तो क्या करना है आपने, ये पॉइंट और ये पॉइंट है, इन दोनों पॉइंट के ऊपर जो है आपने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देना है। जहाँ पर भी सेंटर, ये दोनों पॉइंट है तो इनका जहाँ पर भी सेंटर बनेगा, ये दोनों पॉइंट है इनका जहाँ पर भी सेंटर बनेगा। मतलब दो पॉइंट के बीच में जहाँ कहीं भी से सेंटर बनता है उस सेंटर के ऊपर जो है आपने परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। वो परपेंडिकुलर ड्रॉ करने के बाद आपको इस फॉर्मेशन से स्ट्रक्चर में लेकर, तो ये जहाँ पर जो सॉलिड लाइन, जहाँ जहाँ से सॉलिड लाइन गुजरेंगी या जहाँ जहाँ से सॉलिड लाइन मूव होंगी, वो, वो पार्ट आपका क्या होगा, मिनिमम वॉल्यूम सेल आपके पास बनेगा। ठीक है, क्योंकि जो जब आपके पास एग्जैक्ट Crystal structure होगी तो एग्जैक्ट ही आपके पास मिनिमम वॉल्यूम सेल बनेगा। जैसे यहाँ पर ये रेक्टेंगुलर जो है शेप बन गई, तो इसको हम बोलेंगे, क्या बोलेंगे इसको, Wigner Seitz cell. एक और टू डायमेंशन में आपको Wigner Seitz cell दिखाई गई है कि ये ऐसे पॉइंट है जो जनरली यहाँ पर जो दिखाया गया है। इसके केस में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो पॉइंट है वो पॉइंट थोड़े अपवर्ड डायरेक्शन में है, यहाँ वाले पॉइंट जो है डाउनवर्ड डायरेक्शन में है, ये सेंटर में ही इन दोनों के। तो उस हिसाब से इन सभी का क्या है आपने मिनिमम देखना है। मिनिमम देखने के लिए अब यहाँ पर अगर हम विजिबल करें तो ये जो पॉइंट है इनका तो बिल्कुल छोटा मतलब स्मॉल डिस्टेंस है, और ये पॉइंट अगर देखते तो इनका डिस्टेंस क्या है, वेरी लार्ज है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ सीधा सीधा मतलब यहाँ लगभग जो है रेक्टेंगुलर शेप आपको विजिबल मिलेगी। ठीक है, तो यही परपेंडिकुलर आपने करना, जहाँ जहाँ जो है ये ग्रीन कलर की जो है सॉलिड लाइन मिलेंगी वो आपके पास क्या हो जाएगा, उसका Wigner Seitz cell बन जाएगा। ये और अलग-अलग शेप दिखा रखे हैं, ये सिंपल क्यूबिक के, के जो है केस के लिए थ्री डायमेंशन जो है Wigner Seitz cell की स्ट्रक्चर शो की गई है। यहाँ पर भी ये Wigner Seitz cell की स्ट्रक्चर शो की गई है। यहाँ पर ये मेथड बताया गया है कि सबसे पहले आपने क्या चूज करना है, सबसे पहले पॉइंट चूज करने जो नियरेस्ट हैं, फिर जो उनका बीच का मिड पॉइंट आपने चूज करना, मिड पॉइंट पर आपने परपेंडिकुलर को ड्रॉ करना, उन परपेंडिकुलर से जहाँ जहाँ लाइन कट होंगी उन लाइन को आपने ज्वाइन कर देना। तो यहाँ पर जो है ऑरेंज कलर में ये चीज़ शो की गई है। Thank you student, आज के लिए हम इस लेक्चर में इतना ही करेंगे, बाकी जो है नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे।